अगर हम महिलाएं ये चीजें शेयर करते हैं तो हमारे पति का प्यार बढ़ जाता है, वास्तु दोष लगता है। ये वास्तु शास्त्र में भी दिया हुआ है। पति की आयु कम हो जाती है, पति का प्यार बढ़ जाता है। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Welcome to my channel. Friends, आज इस वीडियो में हम जानेंगे हम महिलाओं को अपनी कौन कौन सी वस्तुएं किसी के साथ भी शेयर नहीं करनी चाहिए, जिससे हमारे पति पर वास्तु दोष लगता है। अगर हम अपनी वस्तुएं शेयर करते हैं किसी दूसरी महिला के साथ तो हमारे पति पर वास्तु दोष लगता है। आज की वीडियो में इसी टॉपिक पे बात करेंगे, बने रहिए मेरे साथ। मेरे वीडियो में आप लोग को मेरी बातें, मेरी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन भी प्रेस कर दे, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। अब हम जानते हैं हम महिलाओं की कौन कौन सी वस्तुएं हैं, कौन कौन सी चीज है जो हमें किसी के साथ भी शेयर नहीं करना चाहिए, किसी के साथ भी नहीं। आपसे बड़े आपके घर परिवार वाले हो, चाहे कितनी प्यारी ननद हो, कितनी प्यारी सहेली हो, किसी के साथ भी शेयर नहीं करना चाहिए। सबसे पहली वस्तु है फ्रेंड्स, हम महिलाओं को अपने पैर की पहनी हुई बिछिया कभी भी किसी के साथ शेयर नहीं करनी चाहिए। या आप किसी तीज त्योहार पे अपने लिए खरीद के लाए हैं पायल, बिछुआ, उसको कभी भी किसी के साथ शेयर नहीं कीजिए। इससे हमारा सुहाग बढ़ता है, हमारे पति की आयु कम होती है। तो ऐसी गलती हमें कभी नहीं करना चाहिए। दूसरी है सिंदूर। जिस सिंदूरे से हम सिंदूर लगाते हैं उससे दूसरों को कभी सिंदूर न लगाएं, चाहे आपके घर के बड़े हो, आपसे आपसे छोटे हो, या फिर गांव घर में कोई आता है सहेली वगैरह घूमने तो उनको सिंदूर बिंदी लगाया जाता है, तो आप कोशिश कीजिए कि उनके लिए अलग से रखें। जिस सिंदूरे से आप सिंदूर लगाती हैं उस सिंदूरे से किसी को भी ना लगाने दें, किसी को भी नहीं। कभी भी अपना सिंदूर नहीं बांटना चाहिए। महिलाएं सब कुछ बांट सकती है, अपना पति कभी नहीं बांट सकती। इससे हमारे पति का प्यार कम होता है, पति की आयु कम होती है, तो हमें ऐसे गलती नहीं करनी चाहिए। तीसरी वस्तु चूड़ियां। चूड़ियां जो हमारी पहनी हुई चूड़ियां होती है, शादी ब्याह में किसी का मैचिंग होता है, हम उसको दे देते हैं, नहीं देना चाहिए। आपको देना है किसी को तो आपके पास नया है तो दे दीजिए, लेकिन जो आप पहन कर रखे हैं अपना, वो कभी भी किसी को ना दे।
जानते हैं, अपनी चूड़ियां दूसरों को देने से हमारे पति का प्यार बढ़ जाता है। तो ये गलती हमें कभी नहीं करना चाहिए। हमारी जिंदगी में खाना कम पड़ जाए लेकिन हमारे पति का प्यार कम नहीं पड़ना चाहिए, कभी भी नहीं। तो कभी भी हमें अपनी चूड़ियां किसी से भी शेयर नहीं करनी चाहिए। नई है तो आप दे दीजिए किसी को, लेकिन आपकी पहनी हुई है वो किसी को ना दे, किसी को भी ना दे, चाहे वो आपके घर का हो या बाहर का हो, किसी के साथ भी शेयर। चौथी वस्तु है हमारे शादी का साड़ी या लहंगा। आजकल फैशन के दौर में आजकल की लड़कियां ये ध्यान नहीं रखती हैं, शादी हो गया अब इस साड़ी का क्या करना है, ये लहंगा का क्या करना है, इसका फैशन खत्म हो गया, ओल्ड हो गया। ओल्ड हो गया तो आप अपने घर में कहीं बक्से पेटी में रख दीजिए उसको, लेकिन किसी को दीजिए नहीं, कभी भी किसी को नहीं देना चाहिए। पहनने के लिए आपसे छोटे बड़े कोई मांग लिया तो आप थोड़ी देर के लिए दे दिए, लेकिन हमेशा के लिए कभी नहीं देना चाहिए। आजकल की लड़कियां ये गलती करती हैं, एक बार पहन लिए, एक बार फोटो शूट करवा लिए तो उसको दोबारा नहीं पहनना, तो चलो हम इसको गरीबों में दान कर देते हैं। गरीबों में नई चीजें दान कीजिए ना, अपने शरीर की चीजें, वो भी हमारे शादी की साड़ी, हमारे शादी के लहंगे क्यों दान करना है, वो दान करने के लिए थोड़ी ना होता है। ये बातें आप सभी जानते भी होंगे, लेकिन आजकल की जनरेशन जो शुरू हो रही है, लड़कियां फोटो शूट करवाने के बाद उस लहंगे का कोई काम नहीं होता, उनके लिए ये जानकारी बहुत जरूरी है। पांचवी वस्तु बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। पांचवी वस्तु है, कभी भी हमें अपने पति का दिया हुआ गिफ्ट किसी को नहीं देना चाहिए, किसी को भी नहीं देना चाहिए। कुछ महिलाओं की ये शिकायत होती है, पति हमारे लायक गिफ्ट नहीं देते हैं, हमें पसंद नहीं आया, चाहे वो साड़ी हो या मेकअप का कोई सामान हो या कोई भी वस्तु हो, उसे कभी किसी को देना नहीं चाहिए। आप एक बार सोच कर देखिए, आपके पति अपने मन से ले आए आपके लिए, तो उनका कितना प्यार छुपा है उस वस्तु में। हम उस वस्तु को दूसरों को कैसे दे दें? नहीं भी वो वस्तु पसंद हो तो भी यूज कर लीजिए, कभी कभी पहन लीजिए उसको, इससे आपके पति खुश तो होंगे, हमने जो गिफ्ट दिया अपनी पत्नी को वो यूज तो कर रही है, लेकिन उसको किसी को मत दीजिए। अगर आपको नहीं पसंद है तो भी, अगर आपसे ज्यादा है तो भी। ऐसा नहीं कि हाँ इस कलर के लिपस्टिक, इस कलर के कपड़े मेरे पास हैं, आपने क्यों ला दिया है, चलो मैं अपनी बहन को दे देती हूँ, अपनी भाभी को दे दी या किसी सहेली को दे दी। नहीं, आपके पति का बहुत प्यार छुपा है उसमें, बहुत शौक से आपको ला के दिए हैं। तो इन सब चीजों को कभी भी हमें किसी से शेयर नहीं करना चाहिए, किसी से नहीं। कुछ लोग तो ये जानते हैं और कुछ लोग नहीं जानते हैं, उनके लिए ये वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट है। वास्तु शास्त्र में भी दिया है फ्रेंड्स, इससे पति का प्यार बढ़ जाता है, के प्रति जो आपके पति का लगाव है, प्यार है, वो बढ़ जाता है। और इसी सब कारणों से पति पत्नी के बीच में चिड़चिड़ापन पैदा होता है। तो कभी भी ऐसी गलती ना करें, इस गलती को हमेशा ध्यान में रखें। इन चीजों को किसी के साथ शेयर करने से पहले एक बार जरूर सोचें। आज की हमारी वीडियो यहीं तक थी। आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी हो, जानकारी से कुछ सीखने को मिला हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने परिवार वालों के साथ शेयर कर दीजिएगा। ऐसे ही अच्छी बातों के साथ फिर मिलेंगे। Bye bye.